नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम 3 Generations of Rights को डिस्कस करने वाले हैं। DSE paper human rights in comparative perspective में इसको पढ़ना है। इसको पढ़ने से पहले, शुरू करने से पहले राइट्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, पॉजिटिव राइट्स और नेगेटिव राइट्स। अब इसका मतलब क्या होता है इसको आप समझने की कोशिश कीजिए। मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको देता हूँ। अगर आप चाहते हैं freedom of speech and expression, तो ये एक राइट है, freedom of speech and expression. आपको अभिव्यक्ति की सब स्व-, स्वतंत्रता मिले, आपको बोलने की स्वतंत्रता मिले। अब ये जो राइट है ना, ये नेगेटिव राइट के कैटेगरी में फॉल होता है। नेगेटिव राइट का ये मतलब नहीं कि वो खराब राइट है, मतलब नकारात्मक टाइप का राइट है, ऐसा मत समझिएगा। बहुत लोग नेगेटिव शब्द को देखकर एक अंदर से सोचते हैं कि तो बुरा राइट है एक तरह से। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता। नेगेटिव और पॉजिटिव राइट में एक ही आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, राज्य का हस्तक्षेप, स्टेट इंटरफेयर कर रहा है कि नहीं। तो जो नेगेटिव राइट्स होते हैं ना, अगर आप उनको इस्तेमाल करना चाहते हैं, उनको प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो आपको स्टेट के इंटरफेरेंस को दूर रखना होगा। अगर राज्य हस्तक्षेप करेगा तो आप नेगेटिव राइट्स का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। अगर मान लीजिए आप freedom of speech and expression चाहते हैं, जब जब आप बोलने की कोशिश करेंगे, अपने आप को अभिव्यक्त करने की कोशिश करेंगे, राज्य आप पर प्रतिबंध लगा देगा, आप पर बाहरी प्रतिबंध लगा देगा, तो आप इस राइट का उपयोग नहीं कर पाएंगे। इसीलिए नेगेटिव राइट्स ऐसे राइट होते हैं जो कि राज्य को रोकते हैं, कहते हैं कि तुम दूर ही रहना, तुम किनारे ही रहो, तुम हम हमारे अधिकारों पर हस्तक्षेप ना करो, तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है, हम इन अधिकारों को स्वयं से जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ऐसा राइट्स जो आप स्वयं से प्रैक्टिस कर लें, जिसमें आपको राज्य की सहायता की आवश्यकता नहीं है, ऐसे अधिकार जो स्वयं ही आप प्रैक्टिस कर लें, राज्य की उसमें आवश्यकता नहीं। इनफैक्ट राज्य अगर उसमें दखल देगा तो आपके राइट्स का हनन होगा, उसका वायलेशन होगा, तो उसको हम लोग नेगेटिव राइट्स कहते हैं। जैसे फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, आपको एक जगह से दूसरे द-, अ, जगह जाने की स्वतंत्रता है, तो आप खुद से जा सकते हैं। राज्य अगर आकर उस पर हस्तक्षेप करेगा, उस पर दखल अंदाजी देगा, तो आपका वो राज, वो राइट का हनन हो गया। तो नेगेटिव राइट्स ऐसे राइट होते हैं जिसमें राज्य का हस्तक्षेप जो है वो मना रहता है, राज्य उसमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। ये बात समझ में आया। पॉजिटिव राइट्स ऐसे राइट्स हैं जो आप खुद से प्रैक्टिस नहीं कर सकते। कुछ लोग खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं, पर सभी लोग खुद से प्रैक्टिस नहीं कर सकते। गरीब लोग उसको खुद से प्रैक्टिस नहीं कर सकते। तो पॉजिटिव राइट्स को प्रैक्टिस करने के लिए राज्य की सहायता चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर राइट टू वर्क, तो राइट टू वर्क, अब सब कोई को तो एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगा ना, या राइट टू एडुकेशन, सब कोई तो इतने अमीर नहीं रहेंगे ना कि सब बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ पाएँ। तो इसमें राज्य का इंटरफेरेंस का ज़रूरत है। तो इसीलिए राज्य जो है सरकारी स्कूलों के माध्यम से, सरकारी अस्पतालों के माध्यम से, मनरेगा जैसे योजनाओं के माध्यम से हमें ये rights, right to work provide कराने की कोशिश करता है, right to health, right to education. तो पॉजिटिव राइट्स में राज्य जो है इंटरफेयर करता है। तो ऐसे राइट्स जो कुछ लोग ही सिर्फ प्रैक्टिस कर पाए, सभी लोग प्रैक्टिस खुद से ना कर पाए और राज्य की उसमें सहायता की जरूरत हो, उसको पॉजिटिव राइट बोलेंगे। और ऐसा राइट जिसको हम लोग खुद से ही प्रैक्टिस कर पाए, इनफैक्ट उसमें राज्य अगर हस्तक्षेप करेगा तो राइट्स जो है उसका हनन हो जाएगा, तो इसको हम लोग नेगेटिव राइट्स कहते हैं। इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि आगे हम पॉजिटिव और नेगेटिव राइट्स बार बार बोलेंगे तो कंफ्यूज मत होइएगा आगे जाकर। अब आगे ये सिलेबस है और ये सिलेबस आप चाहें तो इसका Notes जो है कंप्लीट Notes आप परचेस कर सकते हैं। आपको बस WhatsApp करना है 7061064881 पे, और इसी पर आपको यूपीआई के माध्यम से गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, इन सब के माध्यम से आपको पेमेंट करना है। और ये मैं बाइलिंगुअली Notes आपको भेज दूंगा, 236 पेजेस का पीडीएफ है। तो चलिए अब फर्स्ट जनरेशन, सेकेंड जनरेशन और थर्ड जनरेशन ऑफ राइट्स की बात की जाए। अधिकार वैसे होते क्या है, तो लास्की ने बड़ा उसको अच्छे से डिफाइन किया है। जो राइट्स हैं, जो अधिकार हैं, वह ऐसी परिस्थितियां हैं हमारे सोशल लाइफ का, हमारे सामाजिक लाइफ का, कि अगर वह परिस्थितियां ना हों तो आप अपना बेस्ट सेल्फ को डिस्कवर नहीं कर सकते, आप अपने व्यक्तित्व का विकास नहीं कर सकते। तो अधिकार व्यक्तित्व के विकास के लिए बहुत ही आवश्यक है। अधिकार ऐसी परिस्थितियां हैं जिनके इस्तेमाल से जो लोग हैं अपने पर्सनालिटी, अपने व्यक्तित्व का जो है वह पूर्ण रूप से विकास कर पाते हैं। वही लास्की कह रहे हैं कि राइट्स ऐसे कंडीशन है सोशल लाइफ के जो कि अगर ना हो तो आप पूर्ण रूप से अपना विकास नहीं कर पाएंगे, आप बेस्ट नहीं बन पाएंगे जो आप बन सकते थे। और यही चीज बार्कर भी कह रहे हैं कि अगर ये नेसेसरी कंडीशन ना हो, राइट्स नेसेसरी कंडीशन है, ये नेसेसरी कंडीशन अगर ना हो तो आप अपने व्यक्तित्व का पूर्ण रूप से विकास नहीं कर पाइएगा। तो पूर्ण रूप से विकास और व्यक्तित्व का विकास बात एक ही है। अब ये जो 3 जनरेशन ऑफ राइट्स है, इसका कॉन्सेप्ट सबसे पहली बार कैरल वैसाक ने दिया था, जो कि चेक जूरिस्ट है। चेक रिपब्लिक एक कंट्री है, चेक रिपब्लिक के ये विद्वान हैं, ये यूनेस्को के लीगल एडवाइजर हैं और ह्यूमन राइट के एक जाने माने जूरिस्ट हैं, स्कॉलर हैं। और ये एक आर्टिकल लिखते हैं यूनेस्को कोरियर के लिए। तो यूनेस्को कोरियर के लिए एक आर्टिकल लिखते हैं और उसी आर्टिकल में इन्होंने सबसे पहली बार 1977 में 3 जनरेशन ऑफ राइट्स के बारे में डिस्कस किया था। अब हम देखते हैं कि 3 जनरेशन ऑफ राइट क्या क्या है। तो जो फर्स्ट जनरेशन ऑफ राइट है ना, इसमें हम लोगों का पॉलिटिकल राइट और सिविल राइट आता है। सिविल राइट और पॉलिटिकल राइट। सिविल राइट और पॉलिटिकल राइट में अंतर क्या होता है? तो सिविल राइट ऐसे अधिकारों को कहते हैं जो कि एक नागरिक को ही मिलता है। अगर आप किसी देश के नागरिक होंगे ना, तो ये सिटीजनशिप के द्वारा ही आपको प्राप्त होता है। और बाकी जितने भी आपके अधिकार हैं, जैसे फ्रीडम ऑफ मूवमेंट हो गया, freedom of speech and expression, ये सब आपके पॉलिटिकल राइट हो गए, या फिर राइट टू लाइफ, ये सब जो हो गया ये आपके पॉलिटिकल राइट हो गए। समझ में आ रहा है बात को? और सिविल राइट ऐसे राइट को बोलते हैं जो सिर्फ नागरिकों को ही मिलते हैं। जैसे हमारे फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर को आप देखिएगा, आप चैप्टर थ्री में आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक फंडामेंटल राइट की चर्चा की गई है। तो कुछ कुछ ऐसे राइट्स हैं जो कि फॉरेनर और सिटीजन दोनों को अवेलेबल हैं, कुछ ऐसे राइट हैं जो फॉरेनर को अवेलेबल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सिटीजन को अवेलेबल है। तो वही राइट सिविल राइट हो गया। समझ रहे हैं बात को? तो फर्स्ट जनरेशन राइट में पॉलिटिकल और सिविल राइट की डिमांड रखी गई, जैसे right to vote, right to contest election, freedom of speech and expression, freedom of residence, कि हम कहीं भी जाकर स्वतंत्रता से रह सकते हैं, हम कहीं भी मूवमेंट कर सकते हैं विद इन अ कंट्री। तो ये सब पॉलिटिकल और सिविल राइट का डिमांड रखा गया। ये पॉलिटिकल और सिविल राइट जो है ये पंद्रहवीं सेंचुरी से लेकर अठारहवीं सेंचुरी तक इसका डिमांड रखा गया। देखिए हम सेम वे में सबको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले टाइम पीरियड डिस्कस करेंगे। तो टाइम पीरियड फिफ्टीन से एटीन सेंचुरी के बीच में ये जो राइट्स हैं इनकी डिमांड रखी गई। ये किस कॉन्सेप्ट पर आधारित है? ये लिबर्टी के कॉन्सेप्ट पर आधारित है। ये स्वतंत्रता की बात करते हैं। एक चीज मैं और आपको बता दूं कि जो मैं यहाँ पे बात कर रहा था नेगेटिव राइट्स, तो नेगेटिव राइट्स लिबर्टी पर आधारित होते हैं और पॉजिटिव राइट्स जो हैं इक्वालिटी पर आधारित होते हैं। तो जिन राइट्स से समाज में इक्वालिटी आती है ना, वह आमतौर पर पॉजिटिव राइट्स माने जाते हैं। तो ये लिबर्टी के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड था और ये लिबरलिज्म जो उदारवाद का जो विचारधारा है उससे इसका जन्म होता है। उदारवाद का जो विचारधारा है वह व्यक्ति को ज्यादा महत्व देता है, कहता है कि व्यक्ति अपने आप में सर्वोपरि है और समाज को व्यक्ति के हित में काम करना चाहिए, ना कि व्यक्ति को समाज के हित में काम करना चाहिए। तो व्यक्ति को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है फर्स्ट जनरेशन राइट में। इसका हिस्टोरिकल इवेंट है ये फर्स्ट जनरेशन राइट जो पॉलिटिकल और सिविल राइट है, ये अमेरिकन रेवोल्यूशन और फ्रेंच रेवोल्यूशन से इंस्पायर होता है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट फिलोसफर्स हैं जो फर्स्ट जनरेशन राइट को जो है वह प्रोपोगेट करने का, प्रोपाउंड करने का काम करते हैं। जैसे थॉमस पेन सबसे पहली बार नेचुरल राइट का इन्होंने बात किया था, जॉन लॉक हो गए, थॉमस हॉब्स हो गए, वोल्टायर हो गए, रूसो हो गए, जीन जैक रूसो, तो ये सब कुछ हो गए। अब जो ब्लू कलर है ना, ये लिबर्टी का आ, एक तरह से सिंबल है। तो इसीलिए फर्स्ट जनरेशन राइट को ब्लू राइट्स कहा जाता है। ये निगेटिव राइट्स है। निगेटिव राइट्स मतलब ये राज्य के हस्तक्षेप को रोकते हैं, कहते हैं कि राज्य तुम इसमें हस्तक्षेप ना करो, वही बेहतर है। जो व्यक्ति है स्वयं से ही अपने अधिकारों का इस्तेमाल कर सकता है, उसको प्रैक्टिस कर सकता है। तुम्हारे आने से, राज्य को ये कह रहे हैं, तुम्हारे आने से ये अधिकार का हनन होने का खतरा ज्यादा है, इसीलिए तुम दूर ही रहो इससे। फिर मार्टिन गोल्डिंग है, तो मार्टिन गोल्डिंग जो है ये राइट्स को सेलेक्टिव राइट्स कहते हैं। सेलेक्टिव राइट्स इसलिए क्योंकि इसमें चॉइस का मामला है, इसीलिए इसको सेलेक्टिव राइट्स कहा गया है। इसमें चॉइस वाले मामले भी आते हैं, जैसे freedom to choose your religion, मतलब फ्रीडम ऑफ रिलीजन, आप कौन सा धर्म को चुनना चाहें ये आपकी स्वतंत्रता है। उसके बाद आप कौन से प्रोफेशन को चुनना चाहें ये आपकी स्वतंत्रता है। आप कहाँ रहना चाहें ये आपकी स्वतंत्रता है। आप कहाँ जाना चाहें विद इन अ कंट्री, ये आपकी स्वतंत्रता, आपके अधिकारों का बात है। तो ये सब चीजें हैं, इसमें सेलेक्टिव राइट्स की बात की जा रही है, चॉइस की बात की जा रही है, इसीलिए मार्टिन गोल्डिंग जो है ये इसे सेलेक्टिव राइट्स कहते हैं। तो ये तो फर्स्ट जनरेशन राइट हो गया। अब इसी तरह से हम लोग टाइम पीरियड और आइडियोलॉजी एक आप डिफरेंस भी क्रिएट करते जाइएगा। सेकंड जनरेशन राइट एकदम इसी हम ढांचे पर डिस्कस करने वाले हैं। अब सेकंड जनरेशन राइट को कौन से कॉन्सेप्ट से लिया गया, सबसे पहले इसमें आते कौन कौन से राइट्स हैं, तो इसमें सोशल राइट्स आ जाते हैं, राइट टू इक्वालिटी हो गया, फिर इसके बाद इसमें इकोनॉमिक राइट्स आ जाते हैं, राइट टू फूड हो गया, इसमें सोशल राइट्स में वो भी आ जाएगा, राइट टू फूड हो गया, राइट टू शेल्टर हो गया, right to education, right to work, और इसमें कल्चरल राइट्स भी आ जाते हैं कि आपको अपने कल्चर को प्रिजर्व करने का अधिकार है, अपने आइडेंटिटी को प्रिजर्व करने का अधिकार है। तो ये सभी जो राइट्स हैं ये सेकेंड जनरेशन राइट्स में आते हैं। ये नाइनटीन्थ और ट्वेंटीथ सेंचुरी के टाइम पीरियड में इवॉल्व होते हैं। ये सोशलिज्म और मार्क्सिज्म के आइडियोलॉजी से, उसी विचारधारा से उत्पन्न होते हैं। सोशलिज्म और मार्क्सिज्म दोनों विचारधाराएं व्यक्ति से अधिक समाज को ज्यादा महत्व देती है। इनके लिए समाज सर्वोपरि है और समाज को जो है, सॉरी, व्यक्ति को जो है वह समाज के हित में काम करना चाहिए, ना कि समाज को व्यक्ति के हित में काम करना चाहिए। एकदम लिबरलिज्म का ठीक उलट, लिबरलिज्म व्यक्ति को ज्यादा महत्व दे रहा है, सोशलिज्म और मार्क्सिज्म दोनों ही समाज को ज्यादा महत्व दे रहे हैं। इनके लिए समाज अधिक महत्वपूर्ण है और व्यक्ति को समाज के हित में काम करना चाहिए। और व्यक्ति का हित और समाज का हित एक ही है, अगर समाज का हित पूरा होगा तो व्यक्ति का हित भी पूरा होगा। वही लिबरलिज्म उल्टा बोलता है, लिबरलिज्म कहता है कि व्यक्ति का हित पूरा होगा तो समाज का हित जो है अपने आप पूरा होगा। तो ये समाज पर ज्यादा फोकस करता है, इसीलिए कलेक्टिव राइट्स की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। ये कौन से हिस्टोरिकल जो है इवेंट से इंस्पायर होता है, तो बॉल्शेविक रेवोल्यूशन, रशियन जो क्रांति होती है, रूसी क्रांति उससे इंस्पायर होता है, 1917 में होती है, और चाइनीज रेवोल्यूशन जो होता है उन्नीस सौ उनचास के टाइम में माओ सेतुंग के नेतृत्व में, और बोल्शेविक रेवोल्यूशन लेनिन के नेतृत्व में। तो उससे ये जो सोशल, इकोनॉमिक और कल्चरल राइट की जो अवधारणा है ये निकल कर आती है और पूरे विश्व में जो है ये पॉपुलर होती है। उसके बाद इसमें कौन-कौन से फिलोसफर्स का मतलब अधिक योगदान है, कार्ल मार्क्स, लेनिन, माओ, आप सब जान ही रहे हैं ये सब चीजें। इसको रेड राइट्स बोलते हैं क्योंकि रेड राइट जो है वो सोशल, इकोनॉमिक और कल्चरल राइट्स का जो है वह एक तरह से सिंबल है, इसीलिए। और मार्क्सवाद से जब ये निकला है और सोशलिज्म से, तो मार्क्सवाद का कलर ही लाल है, लाल सलाम, इसीलिए। अब भाई मैं मार्क्सवादी नहीं हूँ, वरना पता चला कि मेरे मेरे को आप लोग बोलने लगे कि नहीं इसने लाल सलाम बोल दिया, मैं बस एग्जाम्पल दे रहा था, है ना। उसके बाद पॉजिटिव राइट्स, पॉजिटिव राइट्स होते हैं मतलब अगर इन राइट्स को आपको अगर प्राप्त करना है सबको समाज में बराबर तौर पर, तो राज्य को जो है हस्तक्षेप करना पड़ेगा इसमें। राइट टू वर्क, अब राइट टू वर्क सबको तो नहीं मिल सकता, तो मनरेगा जैसे कानूनों की आवश्यकता पड़ेगी, तो इस पर राज्य को हस्तक्षेप करना पड़ेगा। राज्य के हस्तक्षेप से जो है ये राइट्स और बेहतर होंगे। ये एक तरह से वेलफेयर राइट्स हैं, कल्याणकारी अधिकार हैं, और कल्याणकारी राज्य ऐसे राइट्स को देती है, और इसीलिए मार्टिन गोल्डिंग जो है इन्हें वेलफेयर राइट्स कहते हैं। पिछले वाले फर्स्ट जनरेशन राइट्स को उन्होंने सेलेक्टिव राइट्स कहा था। अब एग्जाम्पल्स तो मैंने आपको पहले ही दे दिए, तो आपको सेकंड जनरेशन राइट्स क्लियर हो गया होगा। थर्ड जनरेशन राइट जो है ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ये शुरू होता है। द्वितीय विश्व युद्ध में क्या होता है ना कि हिरोशिमा नागासाकी पर 6 अगस्त और 9 अगस्त के दिन 1945 में, बिल्कुल सही बात, 1945 में जो है दो एटम बम गिरा दिए जाते हैं। पहला एटम बम का नाम रहता है लिटिल बॉय, दूसरे का नाम रहता है फैट मैन। ये सब पता नहीं नामकरण करके क्यों गिराते थे, तो इंसान जैसा सुनने में लगता है। तो पहला तो छः अगस्त के दिन लिटिल बॉय गिरा हिरोशिमा पर, फिर नागासाकी पर गिरा फैट मैन 9 अगस्त के दिन 1945 में अमेरिका ने गिराया। अब इससे इन्वायरमेंट को जो नुकसान पहुंचाना, ये दुनिया ने सबसे पहली बार एक्सपीरियंस किया। जब औद्योगिक क्रांति हुई, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, तो उस समय तो कुछ सौ वर्षों तक कोई दिक्कत नहीं हुआ दुनिया को, एकदम अच्छे से सब एकदम चलता रहा फर्स्ट क्लास। उसके बाद प्रॉब्लम क्या हुआ कि इन्वायरमेंट डिग्रेड करने लगा। उसके बाद आप आगे अगर जाएंगे 1950, 1960, 70 के दशक में, तो पता चलेगा कि ओजोन होल जो है वो साइंटिस्ट डिस्कवर करते हैं कि भाई ओजोन का जो परत था जो हमें यूवी रेस से प्रोटेक्ट करता था, वह एंटार्क्टिका के ऊपर तो डिसअपेयर होते जा रहा है, बहुत थिन हो गया, बहुत पतला हो गया। तो इन्वायरमेंट का जो प्रॉब्लम है ना, ये द्वितीय विश्व युद्ध के समय लोगों को समझ में आता है, वो दो एटम बम गिरने के बाद कि इन्वायरमेंट अगर खराब हो जाए तो जीना कितना मुश्किल हो जाएगा प्रदूषण के वातावरण में।
या ओजोन लेयर वाला जो समस्या हुआ, तो लोगों को रियलाइज होना शुरू हुआ, और इसी से जो है ना थर्ड जनरेशन राइट का उद्गम होता है। अच्छा, सेकेंड जनरेशन राइट कौन से कॉन्सेप्ट पर आधारित है? इक्वालिटी के कॉन्सेप्ट पर आधारित है। फर्स्ट जनरेशन राइट लिबर्टी के कॉन्सेप्ट पर आधारित था। तीसरा जो है ना ये डिग्निटी के कॉन्सेप्ट पर आधारित है। डिग्निटी मतलब हर एक को एक गौरवपूर्ण तरीके से जीने का अधिकार है। अरे अगर इंसान बस जिंदा है और उसको साफ पीने को पानी नहीं मिल रहा, साफ उसको हवा नहीं मिल रहा है, और वो बेचारा बहुत खराब इन्वायरमेंट में रह रहा है, वातावरण अशुद्ध है, प्रदूषण है, तो ये जीना भी कोई जीना है? तो डिग्निटी तो है नहीं। इसीलिए इन्वायरमेंटल राइट्स पर यहाँ पे फोकस किया जा रहा है थर्ड जनरेशन राइट्स में। इन्वायरमेंटल राइट्स की सबको हेल्दी इन्वायरमेंट का अधिकार है, सबको प्योर एयर जो है ब्रीथ करने का, सांस लेने का अधिकार है, सबको प्योर पानी पीने का अधिकार है। तो ये सब कुछ अधिकारों पर जो है ये फोकस किया गया थर्ड जनरेशन राइट्स में। ठीक है, थर्ड जनरेशन ऑफ राइट जैसा मैंने आपको बताया 1950 के बाद ही ये सब शुरू हुआ। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में अभी भी इन राइट्स की बात चल रही है, इसकी कवायद हो रही है। पेरिस एग्रीमेंट जो हो रहा है, डोहा अमेंडमेंट जो हो रहा है, जितने सारे भी आपके रियो डी जेनेरियो जो अर्थ समिट हुआ था, वहां से जो U N F C C C जो आया एग्जिस्टेंस में, आप सब फॉलो करते होंगे, मुझे पता है करंट अफेयर इतना तो पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट लोग करता ही होगा उम्मीद के हिसाब से। तो आप लोगों को पता है कि कितना कवायद की जा रही है इन्वायरमेंट को बचाने की। तो ये थर्ड जनरेशन ऑफ राइट्स में आता है, ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भी जारी है। ये मैंने गलती से टाइपो एरर कर दिया है, ये इंस्पायर है आपके इन्वायरमेंटलिज्म से। इन्वायरमेंटलिज्म जो कि इन्वायरमेंट को ज़्यादा महत्व देता है, उससे ये इंस्पायर्ड है जो थर्ड जनरेशन राइट्स है वो। हिस्टोरिकल इवेंट इसके क्या है, तो 1972 में जो स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुआ, हमारी इंदिरा गांधी भी इसमें पार्टिसिपेट की थी, बहुत अहम रोल रहा था इनका। इसी के बाद हमारे देश में भी इस, इस, इसको लागू करने के लिए स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के कुछ नियमों को इन्होंने बहुत सारे अमेंडमेंट किए थे। ये आपको देखने को मिलेगा फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हमारा हुआ था हमारे संविधान में, उसमें आपको देखने को मिल जाएगा बहुत सारे इसमें से जो रूल्स रेगुलेशंस हैं सो। तो अब आगे हम बढ़ के देखते हैं तो स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में क्या होता है, यूएनडीपी का फॉर्मेशन होता है। नहीं नहीं यूएनडीपी नहीं, यूएनईपी का, यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम का। इसका जो हेडक्वार्टर है आप कमेंट सेक्शन में बताइए कहाँ पे है, केनिया का कैपिटल में है। केनिया का कैपिटल क्या है आप ये बताइए। तो स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में से इंस्पिरेशन मिलता है। रियो डी जेनेरियो का जो अर्थ समिट होता है, फर्स्ट अर्थ समिट 1992 में, यहाँ से इसको इंस्पिरेशन मिलता है। फिर उसके बाद ये एक्टिविस्ट लोग के द्वारा गाइडेड है, जो इन्वायरमेंटल जो एक्टिविस्ट लोग हैं, जिसमें से सबसे इम्पोर्टेंट है आरी जो गुडिन है उनसे इंस्पायर्ड है। और भी बहुत सारे एक्टिविस्ट है, सबका नाम याद रखना भी पॉसिबल नहीं है और सबको याद रखने से कोई फायदा भी नहीं है, तो बहुत सारे एक्टिविस्ट हैं उनसे ये इंस्पायर्ड है। इनको ग्रीन राइट्स कहते हैं क्योंकि इन्वायरमेंट को हम ग्रीन कलर से जो है ये डिस्क्राइब करते हैं। इसमें पॉजिटिव राइट्स हैं, नेगेटिव राइट्स हैं। कुछ चीज़ों सरकार को हस्तक्षेप नहीं करनी चाहिए, कुछ चीज़ों को सरकार को हस्तक्षेप करने के लिए बेहतर भी करना चाहिए। अब एयर पॉल्यूशन की समस्या को दूर करना है तो एयर फिल्टर्स लगाना एक टाउन में चार पांच, ये तो एक आम आदमी का काम नहीं है ना, ये तो सरकार ही लगाएगा। तो यही सब बात है भाई, ये थर्ड जनरेशन राइट हो गया, समझ में आ गया होगा आपको। उसके बाद आजकल फोर्थ जनरेशन राइट का भी बात चल रहा है। ये कैरल वैसाख के ओरिजिनल आर्टिकल में था नहीं, लेकिन जब से ये फेसबुक और इंस्टाग्राम आया है ना, जब से इंटरनेट आया है, तब से एक फोर्थ जनरेशन राइट की कवायद शुरू हो गई है। इस पर लोग फोकस करना, इंफसाइज करना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि अब हम दो तरह से एग्जिस्ट कर रहे हैं। एक हमारा एक हमारा रियल सेल्फ है, रियल सेल्फ हम जो कि फिजिकली जो है धरती पर एग्जिस्ट कर रहे हैं, और दूसरा हमारा डिजिटल सेल्फ है, हमारा वर्चुअल सेल्फ है। वर्चुअल सेल्फ में हमारा फेसबुक आईडी है, इंस्टाग्राम आईडी है, यूट्यूब का मेरा अकाउंट है, तो ये सब डिजिटल सेल्फ में आता है। तो हम लोगों को डिजिटल राइट्स की भी जरूरत है। तो फोर्थ जनरेशन राइट अभी इसको कहीं एक्नॉलेज उतनी तरह से किया नहीं गया, बट डिजिटल राइट्स की यहाँ पे बात की जाती है फोर्थ जनरेशन राइट्स में। ये भी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी इंटरनेट के आने के बाद की ये कवायद है। अब यहाँ पे टेक्नोलॉजी जो है, टेक्नोलॉजी के आने से हो सकता था कि अधिकार को सीमित कर दिया जाता। अब व्यक्ति अपने अभिव्यक्ति को कैसे दिखाता है, अगर अपना कुछ एक्सप्रेस करना चाहता है, अपने मन के व्यथा को फेसबुक पर जाके करता है, पोस्ट करता है, ट्विटर पे टैग करता है। और सरकार ट्विटर पर अकाउंट ही बनाना सबका बैन करा दे तो, इंस्टाग्राम अकाउंट ही अगर बोल दे कि नहीं किसी को नहीं बनाना है तो, तो डिजिटल राइट्स होना बड़ा ज़रूरी है, तभी आप अपने सारे राइट्स को, क्योंकि अब बहुत सारे राइट्स जो है आप डिजिटली प्रैक्टिस कर रहे हैं। फर्स्ट जनरेशन राइट जो है डिजिटली प्रैक्टिस कर रहे हैं आप। कभी-कभी वोट, अब देखिएगा ना फ्यूचर में तो ऐसा होगा आज के 20-25 साल बाद कि आपको कहीं बाहर नहीं जाना पड़ेगा वोट देने के लिए, आप घर से ही वोट दे दीजिएगा। बस फोन में आप किए, आपका बायोमेट्रिक लिया और आप वहीं से वोट कर सकते हैं, ऐसा होगा मेरे ख्याल से। तो डिजिटल राइट्स की यहाँ पर कवायद चल रही है कि मुझे राइट हो कि हम डिजिटली एग्जिस्ट करें, फेसबुक पर अकाउंट वकाउंट बना सकें, इंस्टाग्राम पर बना सकें। फिर डिजिटल रेपुटेशन, हमको कोई डिफेम ना करे, कोई हमको गाली गलौज ना करे यूट्यूब पर, फेसबुक पर अगर कोई करता है, या अगर आपके रेपुटेशन को कोई हानि होती है तो आप केस कर सकते हैं। आपका एक डिजिटल आइडेंटिटी हो, आपका पहचान हो, और आप उसको क्रिएट कर सकते हैं अपने पोस्टों के माध्यम से, आप अपने पहचान को व्यक्त कर सकते हैं। तो ये फोर्थ जनरेशन राइट में है। तो मेन आपको थ्री जनरेशन राइट से लिखने को आएगा, आप उसी पर फोकस कीजिए, ये मैंने बता दिया।
कुछ नया सा था इसलिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। आप Notes परचेस कर सकते हैं और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा।